नमस्कार। रमेश बिधूड़ी पर बात करेंगे। रमेश बिधूड़ी को लेकर मैंने इस चैनल पर दो वीडियो पहले भी बनाए हैं। एक तो उसी दिन जिस दिन Danish Ali को उन्होंने डांटा डपटा था और तथाकथित रूप से जो दुर्व्यवहार जिसे कहा जा रहा है वो किया था। फिर उसके बाद मैंने दो दिन के बाद एक और वीडियो बनाया था और जिसमें मैंने ये बताया था कि आखिरकार Danish Ali के प्रति सहानुभूति जो है वो लोगों में क्यों नहीं पनप पनप पाई। ऐसा क्या हुआ कि सोशल मीडिया पर Danish Ali के बजाय रमेश बिधूड़ी के समर्थन में ज्यादा ट्रेंड चलते हुए नजर आए। रमेश बिधूड़ी जिंदाबाद, वी सपोर्ट रमेश बिधूड़ी, पता नहीं किस किस तरह के ट्रेंड चले। और खास बात क्या थी? खास बात यह थी, मैंने आपको यह भी बताया था, ये वीडियो मैं पहले भी बना चुका हूं कि दिल्ली के जो सात loksabha सांसद हैं भारतीय जनता पार्टी के, उनमें से ज्यादातर के टिकट बदलने की चर्चाएं पिछले काफी समय से दिल्ली में चल रही हैं और इनमें से रमेश बिधूड़ी का भी नाम है। हालांकि दो दो नाम ऐसे हैं जो मुझे नहीं लगता कि आसानी से बदल जाएंगे, प्रवेश वर्मा और रमेश बिधूड़ी, लेकिन उसके बावजूद भी बाकी सभी सांसदों की तरह इनके भी नाम बदले जाने की चर्चाएं चल रही थी। रमेश बिधूड़ी और प्रवेश वर्मा की खास बात यह है कि ये जाट और गुर्जर कम्युनिटी से आते हैं दोनों, और मास लीडर हैं। जनता इनके साथ है, भीड़ इनके साथ है, समर्थकों का समर्थन टीम इनके साथ है। गौतम गंभीर या फिर मीनाक्षी लेखी तो ऐसे लोग हैं जो पार्टी के दम पर जीत कर आए हुए हैं कि बीजेपी के कैंडिडेट हैं और गौतम गंभीर जैसे कि सेलिब्रिटी हैं तो वो जीत कर आ गए। लेकिन इन दोनों के साथ अपनी एक निजी जो कहते हैं ना कि जो एक इनका अपना परसोना है, अपना जो ऑरा है, उसका भी काफी बड़ा प्रभाव है। मैंने ये कहा था कि शायद रमेश बिधूड़ी का टिकट बदला जाएगा और इस समय जो रामवीर बिधूड़ी हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन है, दिल्ली विधानसभा में विधायक हैं, गुर्जर समाज से ही आते हैं, कि शायद उन्हें टिकट होगा। लेकिन अब जो प्रकरण हुआ है इसके बाद खबरें ये हैं कि इनकी जो स्थिति है वो कंसोलिडेट हुई है। अब भारतीय जनता पार्टी इनका टिकट बदलने के बारे में विचार करेगी तो बहुत बड़ा मामला बन जाएगा। और देखिए इस बीच हुआ क्या कि भारतीय जनता पार्टी ने रमेश बिधूड़ी को टोंक जिला है, जो गुज्जर बहुल टोंक जिला है, आपको पता ही है कि वहां से कनेक्शन है सचिन पायलट का, मुस्लिम आबादी भी काफी है वहां पर, उस जिले का प्रभारी बना दिया है। अभी rajasthan के विधानसभा चुनाव आने हैं और रमेश बिधूड़ी को वहां का इंचार्ज बना दिया गया है। कई और लोगों को भी जिम्मेदारी दी गई है। जाट नेता हैं जैसे डॉक्टर संजीव बालियान, उनको सौंपा गया है, नागौर जिला सौंपा गया है जहां हनुमान बेनीवाल आते हैं, जहां से एक और जिला है उनके पास किरोड़ीमल मीना वाला। तो इस तरीके से कुछ नेताओं को जो जाति विशेष को रिप्रेजेंट करते हैं उनको इस तरह की जिम्मेदारियां दी गई हैं और विपक्ष सारा परेशान है कि बताइए रमेश बिधूड़ी के खिलाफ कोई एक्शन तो लेने से रहे भारतीय जनता पार्टी वाले, उन्हें जिम्मेदारी सौंप रहे हैं। देखिए, ये दोनों अलग चीजें हैं। मैं लोगों को बता दूं कि इस मामले में जो विशेषाधिकार समिति है उसके पास मामला चला गया है parliament की, और उस विशेषाधिकार समिति में तमाम चर्चाएं होंगी और विशेषाधिकार समिति में चौदह सदस्य हैं और उसके जो प्रमुख हैं वो सुनील कुमार सिंह बीजेपी के ही हैं और इसमें चौदह में से आठ सांसद भारतीय जनता पार्टी के हैं। तो ऐसा नहीं है कि विशेषाधिकार समिति में चला गया है तो रमेश बिधूड़ी को कोई लंका लग जाएगी या रमेश बिधूड़ी को हटा दिया जाएगा, कोई ऐसा बड़ा एक्शन मुझे होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। इस पूरे प्रकरण में निशिकांत दुबे ने जो काम किया वो भी अद्भुत है। निशिकांत दुबे ने parliament के अंदर भी आरोप लगाए थे और parliament के बाहर भी आरोप लगाए थे और उन्होंने कहा था कि आज भारतीय जनता पार्टी बहुमत में है तो इस तरह की बयानबाजी की जांच हो रही है, जबकि ये केवल शब्दों से बात कही गई है कि आपने जाति विशेष का नाम लेकर या संप्रदाय विशेष का नाम लेकर Danish Ali के ऊपर इस तरह के आरोप लगाए। लेकिन उन्होंने कहा कि यहां पर खून खच्चर हुआ है, लड़ाई झगड़े हुए हैं यहां पर। उन्होंने तो गिनवाया भी था parliament में कि 2006 में यहां माइक तोड़ने की कोशिश की गई थी, जूते चले थे सदन में। 2012 में तो sonia gandhi ने एक सांसद पर हमला कर दिया था, उन्होंने parliament के अंदर भी बात कही थी। और इसके अलावा 2014 में जब तेलंगाना का विभाजन का मुद्दा हुआ था उस समय भी, भी parliament में मारपीट हुई थी, हंगामा हुआ था और कुछ सांसद घायल हुए थे, लेकिन किसी भी मामले में आज तक जांच नहीं की गई है। उन्होंने कहा कि narendra modi पर लगातार टीका टिप्पणी कर रहे थे Danish Ali और कह रहे थे कि नीच को नीच नहीं कहेंगे तो और क्या कहा जाएगा। मैंने आपको एक वीडियो में पहले भी बताया है कि केंद्रीय मंत्री डॉक्टर संजीव बालियान, रमेश बिधूड़ी, इन सब लोगों ने Danish Ali को दो दिन पहले भी टोका था कि भैया इस तरह की बात मत करो। जब स्मृति ईरानी बोल रही थी तो भी Danish Ali ने दुर्व्यवहार किया था और लगातार टोका टाकी की थी और अपशब्द गए थे, लेकिन उसका किसी को ध्यान नहीं। बस सब इस बात पर लगे हुए हैं कि रमेश बिधूड़ी ने आरोप लगाया, रमेश बिधूड़ी ने ये कह दिया और पता नहीं क्या क्या कह दिया, वो सब चीजें फोकस में है। जबकि जो parliament की प्रोसीडिंग्स है उसमें से ये शब्द एक्सपेंज कर दिए गए हैं, हटा दिए गए हैं, ये सब कुछ हटा दिया गया है। लेकिन चूंकि सोशल मीडिया पर वीडियो है, लोगों ने सब कुछ देखा है, टीवी चैनल्स पर इसको खूब चलाया गया है, तो उस लिहाज से इसका इंपैक्ट तो है। और भारतीय जनता पार्टी ने इस इंपैक्ट को रियलाइज किया है। भारतीय जनता पार्टी अब वो गलती नहीं करना चाहती जो उसने नुपुर शर्मा के मामले में की थी। आज भी अगर आप सोशल मीडिया पर देखेंगे तो नुपुर शर्मा का समर्थन आपको जबरदस्त चलता हुआ मिलेगा। और अभी हाल ही में Nupur Sharma the vaccine war नाम की एक फिल्म आई है, उसके प्रीमियर पर नजर आई थी और लगभग ये एक डेढ़ साल बाद के बाद पहली बार पब्लिक अपीयरेंस था ये नुपुर शर्मा का, उनको कड़ी सुरक्षा दी गई है, जान से मारने की धमकियां मिलती रही हैं उन्हें। टी राजा को याद कीजिए, जो दक्षिण भारत के विधायक थे बीजेपी के, उनको किस तरीके से हटा दिया गया था, पार्टी से निकाल दिया गया था और उसका खामियाजा कर्नाटक के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने भुगता भी है। तो अब मुझे लग रहा है कि रमेश बिधूड़ी को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने एक अंदर ही अंदर ये मन बना लिया है कि ठीक है, parliament में अगर उनसे लिखित में माफी मांगने के लिए कही जाएगी वो मंगवा लेंगे उनसे, उनके शब्द जो है वो हटवा दिए गए हैं उसमें से, इससे ज्यादा कुछ आ, कोई बड़ी बात कहती हुई वो नजर नहीं आ रहे हैं। मतलब भारतीय जनता पार्टी कोई ऐसा बड़ा स्टैंड bidhudi के बारे में लेती हुई नजर नहीं आ रही है। और भारतीय जनता पार्टी ने, विपक्ष के दल कोई कुछ भी कह रहा हो, भारतीय जनता पार्टी ने कायदे से कुछ चीजों को लेकर बड़ी स्थिति स्पष्ट कर ली है। जहां उन्हें वन टू वन अटैक करना है वो वहां पर लगे हुए हैं। जैसे कि ममता बनर्जी के लेकर मुद्दे को लेकर, ममता बनर्जी के खिलाफ 2021 के विधानसभा चुनाव के समय अमित शाह ने जबरदस्त बैटिंग की थी, उनके ऊपर जबरदस्त हमले बोले गए थे, दीदी ओ दीदी वाला डायलॉग आपको याद होगा, narendra modi वाला, बहुत सारी चीजें कही गई थी, लेकिन उसके बावजूद भी ममता बनर्जी सरकार में लौटी थी। ममता बनर्जी वहां के जो राज्यपाल हैं, चाहे वो धनखड़ थे चाहे या फिर जो अब वाले हैं बोस, उन सबको लेकर ममता बनर्जी को परेशानी रहती है, वो ममता बोल हमला बोलती रहती है। लेकिन केंद्र सरकार ने भी लगातार जितने भी भ्रष्टाचार के मामले हैं ममता बनर्जी के खिलाफ या उनकी सरकार के खिलाफ, उनके मंत्रियों के खिलाफ या इवन उनके भतीजे के खिलाफ, सब मामलों को लेकर अपना स्टैंड अप क्लियर कर लिया है कि कुछ भी हो जाए हम सीधा प्रहार करेंगे। अब देखिए ममता बनर्जी ने भी क्या प्लानिंग बनाई। ममता बनर्जी ने यह प्लानिंग बनाई थी कि 3 अक्टूबर को दिल्ली में जंतर मंतर पर एक धरना देंगे। इसके लिए उन्होंने एक स्पेशल ट्रेन बुक कराई कि टीएमसी के सारे कार्यकर्ता कलकत्ता से भरकर वहां चलेंगे और यहां पर धरने का मतलब ये होगा, जो पंचायती राज मंत्री हैं उनसे हम अपने रूरल डेवलपमेंट्स के लिए जो फंड्स मांग रहे हैं वो हमें फंड्स नहीं दे रहे हैं, तो उनके खिलाफ हम धरना देंगे। पहले तो बात यह भी सामने आई थी कि गिरिराज सिंह के दिल्ली स्थित आवास पर धरना प्रदर्शन किया जाएगा। बाद में खबरें आई कि जंतर मंतर पर होगा। फिर खबर यह आई कि ममता बनर्जी के दूसरे पैर में भी चोट लगी हुई है पिछले काफी समय से, जब से वो टांग टूटी थी उनकी विधानसभा चुनाव के समय, उसके बाद से उनकी टांग ठीक ही नहीं हुई है। कभी ये टूट जाती है, कभी वो टूट जाती है। वो विदेश स्पेन तक उसका इलाज कराने के लिए चली गई है, लेकिन उनकी टांग ठीक नहीं होने का नाम नहीं ले रही है। और जैसे लंगड़ी घोड़ी होती है वो दौड़ती है, उस तरह की स्थिति कुछ ममता बनर्जी की हो गई है। तो ये खबर थी कि जंतर मंतर पर जो इनका धरना होगा उसका, उसको संबोधित करने के लिए ममता बनर्जी दिल्ली में आएंगी, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। अभिषेक बनर्जी जो इनके भतीजे हैं, पार्टी के महासचिव ही हैं और एक तरह से पार्टी वही चला रहे हैं, वो इसको भती, इसको संबोधित करने के लिए आने वाले हैं। लेकिन एक पेंच फंस गया है।
ईडी जो शिक्षक भर्ती घोटाले में जांच कर रही है, उसने तीन अक्टूबर को जो साल्ट लेक कलकत्ता स्थित इनका ऑफिस है ईडी का, वहां पर अभिषेक बनर्जी को तलब किया जांच पड़ताल के लिए। आपको याद होगा कि अभी तेरह सितंबर को भी नौ घंटे तक अभिषेक बनर्जी से पूछताछ हुई थी और उस दिन भी इंडी ब्लॉक जो है, इंडी अलायंस जो है, इसकी शरद पवार के घर पर दिल्ली में एक समन्वय समिति की बैठक होनी थी जिसमें सभी कोऑर्डिनेटर्स आए हुए थे। उस बैठक में अभिषेक बनर्जी को हिस्सा लेना था, लेकिन ईडी उनसे नौ घंटे तक पूछताछ करती रही थी तो वो नहीं आ पाए थे। तो भारतीय जनता पार्टी ने यह स्पष्ट कर लिया है कि सबको नंबर से नंबर लगाया जाए सबका। इस बारे में विपक्ष तो आरोप लगाता ही रहेगा। आप रमेश बिधूड़ी को अगर हटा भी देंगे तब भी उसके बाद आरोप लगाए जाएंगे और वो वीडियो दिखा दिखा कर रमेश बिधूड़ी का मुसलमानों से वोट मांगे जाएंगे, ये तब भी होगा। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने रमेश बिधूड़ी को लेकर अपना स्टैंड, जो मैं समझ पा रहा हूं, लगभग स्पष्ट कर लिया है। बिधूड़ी के खिलाफ कोई बड़ा एक्शन नहीं होने जा रहा है। आज की तारीख में रमेश बिधूड़ी का टिकट पक्का माना जा रहा है, अगर कोई अनर्थ नहीं होता है तो, कोई बहुत बड़ी घटना नहीं हो जाती है तो। और दूसरे, भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पिछली गलतियों से सबक लिया है। अभिषेक बनर्जी पर भी वही स्टैंड अपनाया जा रहा है जो 2021 के बाद से भारतीय जनता पार्टी का वहां रहा है। और ये सब loksabha चुनाव के मद्देनजर है। आप सब जानते होंगे कि इनकी लीप्स एंड बाउंस के नाम से एक कंपनी है अभिषेक बनर्जी की, जिसमें इनके पिता अमित बनर्जी और माता लता बनर्जी दोनों उसमें डायरेक्टर्स हैं और ये खुद उस कंपनी के सीईओ हैं। अब की बार जो ईडी ने तीन अक्टूबर का समन किया है अभिषेक बनर्जी को, उसमें माता पिता को भी बुलाया गया है। तो यानी कि कोई किसी के साथ सहानुभूति नहीं है। अगले महीने में ही, शायद अक्टूबर के महीने में लालू प्रसाद यादव आपको फिर से जेल में नजर आएंगे, क्योंकि इनकी जो जमानत है वो अब खत्म होने जा रही है और अक्टूबर के दूसरे हफ्ते में भी फिर से इनकी जमानत पर रिव्यू करने जा रही है कोर्ट और निश्चित रूप से इन्हें वापस जाना होगा, क्योंकि ये ट्री ट्रेंड ट्रेड वाले ये जो है ट्रेड, क्या कहना चाहिए कि अपनी जो इनकी जो ट्रीटमेंट था इनका अपना उसका किडनी का, उसको करवाने के लिए ये बाहर आए थे। अब आप समझ रहे होंगे कि क्या स्थिति विपक्ष की हो रही है। विपक्ष जिस बात के लिए, देखिए आदर्श सिद्धांत ये सब बातें तो सभी दल करते हैं, लेकिन जब आप विपक्ष में होते हैं, जब आप विपक्ष में होते हैं तो आप उम्मीद करते हैं कि जो सामने वाली पार्टी है वो सारे आदर्श अपनाए, सारे सिद्धांतों का पालन पालन करे, सर्वदलीय बैठक भी बुलाए, विशेष सत्र बुलाया जाए parliament का तो आपके पास एजेंडा भी समय से भेजा जाए। लेकिन जब सत्ता में आते हैं तो सब यही करते हैं। अब narendra modi tit for tat कर रहे हैं, इन सबको सबक सिखा रहे हैं। और मुझे लग रहा है रमेश बिधूड़ी के मामले में कुछ नहीं होने जा रहा है और रमेश बिधूड़ी आपको rajasthan के चुनाव में आक्रामक प्रचार करते हुए नजर आएंगे। parliament का सेशन तो अब अगला होना है, कब? शीतकालीन सत्र अभी दूर है, उससे पहले तो rajasthan, मध्य प्रदेश ये सारे चुनाव हो चुके होंगे और उनके नतीजे भी सामने आ चुके होंगे। तो मुझे नहीं लग रहा कि रमेश बिधूड़ी को लेकर भारतीय जनता पार्टी कुछ ज्यादा गंभीरता से सोच रही है। अब फिलहाल उधर तो पश्चिम बंगाल में अभिषेक बनर्जी के खिलाफ अभियान चला हुआ है और इधर रमेश बिधूड़ी को आगे करके भारतीय जनता पार्टी ने यह स्पष्ट कर दिया है। एक तरीके से भारतीय जनता पार्टी में एक मूक सहमति बन चुकी है कि हमें रमेश बिधूड़ी पर कोई एक्शन नहीं लेना है। इसका इंपैक्ट क्या होगा, इसका तो आकलन आने वाले समय में ही पता लगेगा। फिलहाल रमेश बिधूड़ी के पक्ष में माहौल बना हुआ नजर आ रहा है। मैं इसमें कोई बेबाक तरीके से कहने में बिलीव करता हूं, मुझे इसमें कहने में कोई भी दिक्कत नहीं है कि अगर रमेश बिधूड़ी को लेकर भाजपा ने एक अपना स्टैंड लिया है तो उससे निश्चित रूप से पार्टी का जो कैडर है उसका मनोबल बढ़ता है कि देखिए साहब, पार्टी हमारे साथ खड़ी हुई है, पार्टी हमें सपोर्ट कर रही है। और ऊपर से रमेश बिधूड़ी के इस बयान के बाद जो parliament के अंदर लोग लगातार बदतमीजियां करते हैं, अभी देखिए अधीर रंजन चौधरी ने क्या कह दिया था narendra modi के बारे में, जो मानसून सत्र था उन्हें सस्पेंड कर दिया गया था। और इसी विशेषाधिकार समिति ने जो रमेश बिधूड़ी के खिलाफ कार्रवाई की बात कर रही है या उनके खिलाफ जांच कर रही है, उसी ने ही parliament का जो विशेष सत्र आया था उससे पहले उन्होंने ये कहा था कि हम अधीर रंजन चौधरी का जो सस्पेंशन है वो खत्म करते हैं। संजय सिंह का सस्पेंशन अभी भी जारी है क्योंकि संजय सिंह ने अपना व्यवहार सुधारा नहीं है। पिछले लगभग दो साल में संजय सिंह ने जितनी बदतमीजियां राज्यसभा के अंदर की हैं, राज्यसभा के इतिहास में आज तक किसी ने नहीं की है। और जगदीप धनखड़ ने उन्हें सबक सिखाया है और अच्छा सबक सिखाया है। देखिए, किसी पार्लियामेंटेरियन के लिए सत्र को ना अटेंड कर पाना एक बहुत बड़ा अपमान है। चाहे आप धरना करें, प्रदर्शन करें, कुछ भी करें, लेकिन हर आदमी चाहता है कि मैं parliament के भीतर जाऊं। और वो भी आज के दौर में जब सोशल मीडिया पर आपकी वीडियो दो मिनट में वायरल हो जाती है, जब आपको लाइव टेलीकास्ट किया जाता है, और संजय सिंह जैसे आदमी जब उनकी दिल्ली को लेकर, दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार है, अध्यादेश आया तो उस पर चर्चा में वो भाग नहीं ले पाए। ये स्थिति आम आदमी पार्टी की है। तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने अब एक मन बना लिया है कि साहब टिट फॉर टैट, इन सबको सबक सिखाया जाए, उसमें अगर थोड़ा दाएं बाएं भी करना पड़े तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आज का वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बताइए, और मेरे एनालिसिस अगर आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़, और पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, नोटिफिकेशन के लिए Bell Icon जरूर कीजिएगा। मैं कुछ सवाल लेना चाह रहा था और हमारे एक दो मेंबर्स हैं, इनके सवाल तो भाई लेने ही पड़ेंगे। गूगल साहब क्या कह रहे हैं? गूगल कह रहे हैं कि अमेरिका में भी डेमोक्रेट पार्टी और रिपब्लिकन पार्टी का की sonia gandhi है, बीजेपी के अलावा फ्यूचर में कोई नॉन फैमिली पार्टी खड़ी हो पाएगी? ये इसका सवाल का जवाब आप मेरे से क्या मांग रहे हैं तो आपको पता है कौन खड़ा हो पाएगा, आप बताइए। राजपूत समाज किसके साथ है? राजपूत समाज किसके साथ है ये तो राजपूत समाज को ही तय करना है, मैं इस बारे में क्या स्टेटमेंट दे सकता हूँ। और राजपूत समाज बिहार में किसी और के साथ है, उत्तर प्रदेश में किसी और के साथ है, rajasthan मध्य प्रदेश में किसी और के साथ है। तो ये समाज समाज की इच्छा है अपनी, वो किसी के भी साथ जा सकता है। चलिए साहब, चर्चा होती रहेगी, बात होती रहेगी। और आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइएगा। आपके फीडबैक की मुझे प्रतीक्षा रहती है और मैं सभी के कमेंट्स पढ़ता जरूर हूँ। चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिएगा। Google Pay, यूपीआई, विदेश में रहते हैं तो PayPal, इन सब के माध्यम से प्लीज़ कंट्रीब्यूट कीजिएगा चैनल को। आपसे फिर भेंट होगी। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।